सभी का स्वागत है Swara Unacademy Classes पर। जहां हम बात करेंगे राजस्व लेखपाल भर्ती 2021 की जो उत्तर प्रदेश में कंडक्ट होनी है, जिसका एग्ज़ाम का सिलेबस जो है अपडेट कर दिया गया है, यानी रिलीज़ कर दिया गया है। अब उसमें जब आप देखते हैं, चीज़ों को समझते हैं, तो उसमें एक 25 क्वेश्चंस का आपको एक टॉपिक मिलता है, सेक्शन मिलता है, ग्राम्य समाज एवं विकास। तो इस पर्टिकुलर जो 25 क्वेश्चंस आपको इस पूरे पेपर में मिलेंगे, सिर्फ उन्हीं पर हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, एक एक करके धीरे धीरे सभी टॉपिक्स पे और सभी क्वेश्चंस पैटर्न को एक तरीके से डिस्कस करने की योजना है यहाँ पर। तो हम ग्राम पंचायत विकास योजना के संदर्भ में चीज़ों को लेकर आगे चलेंगे और चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे धीरे धीरे करके। आप सभी ने देखा होगा कि ये इसका एग्ज़ाम पैटर्न है, आप सभी लोग जानते हैं। इसी का जो सेक्शन फोर्थ है, ये जो सेक्शन फोर्थ आपको दिया गया है इसमें यही 25 क्वेश्चंस का है और इसी पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो क्वेश्चंस हैं, फिर इसके बाद जो इसका सिलेबस है ग्राम विकास, ग्राम समाज और विकास का, तो इसमें बहुत सारी त्रिस्तरीय पंचायती राज, भूमि सुधार विकास, केंद्र और राज्य सरकार के ग्राम्य विकास से संबंधित योजनाएं, इन सभी टॉपिक्स पर धीरे धीरे करके एक वन, वन बाय वन करके हम वीडियो अपलोड करेंगे। आप उन्हें पढ़ सकते हैं। बाकी टॉपिक्स आप कहीं भी पढ़िए, आपको बहुत जगह पर अवेलेबल हैं वो सारे टॉपिक्स, लेकिन पर्टिकुलर जो ये सेक्शन है आपका 25 नंबर का इन 25%, इसको हम कवर कराएंगे। यहाँ पर एक एक क्वेश्चंस को यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए आज का शुरू करते हैं और चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। आप सभी लोग जानते ही हैं कि हमारी पंचायत, सबसे पहले पंचायत को समझने की कोशिश करते हैं। पंचायती राज व्यवस्था उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत क्षेत्र पंचायत यानी क्षेत्र पंचायत आपकी क्या हो गई, देखिए कई सारे इसमें चीज़ें होती हैं जिसको समझना आपके ग्राम पंचायत हो गई, फिर दूसरा हो जाए क्षेत्र पंचायत, फिर उसके बाद जिला पंचायत आते हैं, यानी त्रिस्तरीय यहाँ पर चीज़ें होती हैं। तो एक आपकी ग्राम पंचायत, एक क्षेत्र पंचायत और एक जिला पंचायत, तीन पंचायतें आपकी हो गई। पंचायती राज व्यवस्था आम ग्रामीण जनता की लोकतंत्र में प्रभावी भागीदारी का सशक्त माध्यम है। ये तिहत्तरवां संशोधन संविधान का संशोधन हुआ, उसी के तहत ये राज्य व्यवस्था जो है अपनाई गई। तो आप सभी लोग जानते हैं चीज़ों को, ये तीन त्रिस्तरीय इसीलिए इसे कहा जाता है। और त्रिस्तरीय संविधान संशोधन अधिनियम के लागू होते ही प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश के पंचायती राज अधिनियमों को अर्थात उत्तर पंचायत राज अधिनियम 1947 के तहत चीज़ों को किया गया। अब इसके उद्देश्य देख लीजिए, पंचायतों को उत्तरदायी संस्था के रूप में विकसित किए जाने हेतु प्रोत्साहित करना, पंचायतों का सशक्तिकरण एवं पारदर्शी लेखांकन, पंचायतों में पारदर्शी वित्तीय प्रबंधन, कैशलेस डिजिटल ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देना, पंचायतों की पूर्ण पारदर्शी गतिविधि निष्पादन।
इसी टर्म में आप जब सभी ने देखा कि चीज़ों को जब आप विधिवत तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे तो डिटेल और ऑथेंटिक चीज़ों को पढ़ना आपके लिए ज़रूरी होगा। कम से कम चीज़ें पढ़ी जाएं। तो ये आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस एवं उत्तर प्रदेश पंचायत क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायत अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में अपेक्षित संशोधन कर संवैधानिक रूप से मूर्त रूप दिया गया। कब से? क्योंकि इसकी जड़ को समझना बहुत आवश्यक होता है। राज्य सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे में एक विकेंद्रीकरण और प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन किया गया। एक आयोग, अब समझिए कौन सा आयोग है और किस वर्ष में किया गया, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर उसके बाद आप देख सकते हैं सुधार आयोग का गठन किया गया, उसके द्वारा की गई संस्तुतियों को अध्ययनोपरांत तत्कालीन कृषि उत्पादन आयुक्त की अध्यक्षता में गठित उच्च स्तरीय जो है समिति द्वारा उन्नीस सौ सत्तानबे में बत्तीस विभागों के एक कार्य को चिन्हित कर पंचायती राज विभाग को हस्तांतरित करने की सिफारिश की गई। कितने हैं विभाग? बत्तीस विभागों को के कार्यों को। और उसके बाद प्रदेश सरकार संवैधानिक भावना के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं का अधिकार एवं दायित्व उत्पन्न करने के लिए कटिबद्ध है। तो ये चीज़ें आपने देख ली यहाँ पर। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं पंचायती राज भारत में प्राचीनतम उपलब्ध ग्रंथ ऋग्वेद में सभा एवं समिति के रूप में लोकतांत्रिक स्वायत्तशासी संस्थाओं का उल्लेख मिलता है। इतिहास के विभिन्न अवसरों पर केंद्र में राजनीतिक उथल-पुथल के बावजूद सत्ता परिवर्तन में निष्प्रभावित रहकर भी ग्रामीण स्तर पर स्वायत्तशासी इकाइयां पंचायती आदिकाल से निरंतर किसी न किसी, तो आपको ये एक वर्ड यहाँ पर सवाल मिल जाता है कि प्राचीनतम में ऋग्वेद में सभा और समिति के रूप में लोकतांत्रिक चीजें मिली हुई हैं। अब बात कर लेते हैं प्रथम चरण जो है उत्तर प्रदेश के पंचायतों के विकास के टर्म्स में। यहाँ पर जो बात की गई संयुक्त प्रांत पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, क्योंकि उत्तर प्रदेश को पहले हम संयुक्त प्रांत के नाम से जानते थे। आप सभी लोग समझ लीजिए कि जो उत्तर प्रदेश को हम पहले संयुक्त प्रांत के नाम से जानते थे, उसके बाद यह अधिनियम 7 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को गवर्नर जनरल द्वारा हस्तांतरित करके 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को पंचायतों की स्थापना हुई। ये हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं क्योंकि पेपर उत्तर प्रदेश का होना है। इसके बाद जब देश का संविधान बना तो उसमें पंचायतों की स्थापना का व्यापक व्यवस्था उसमें की गई। अनुच्छेद 40 में ये निर्देश दिए गए हैं। क्लियर हो गया होगा। फिर उसके बाद कदम उठाए गए और बाकी चीज़ें भी प्रयत्न किए गए, लेकिन 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को उत्तर प्रदेश में तत्कालीन पाँच करोड़ चालीस लाख ग्रामीण जनता के लिए, तब क्या थी, पाँच करोड़ चालीस लाख जनता थी तब, ये उन्नीस सौ उनचास में। और आज के समय में करीब तेईस जो है करोड़ जनसंख्या आपके पास है, यानी उत्तर प्रदेश की जनसंख्या करीब तेईस करोड़ के आसपास अब जनसंख्या हो चुकी है। तो करीब आप समझ लीजिए पाँच करोड़ से अब तेईस करोड़ जनसंख्या पहुँच चुकी है। और यहाँ पर कहा गया कि पैंतालीस हजार पंचायतों ने कार्य करना प्रारंभ किया, साथ ही लगभग आठ हजार पंचायत अदालतों भी स्थापित की गई। उन्नीस सौ इक्यावन बावन में गाँव सभाओं को संख्या बढ़ाकर पैंतीस हजार नौ सौ तैंतालीस कर दी गई और संख्या लगातार वो बढ़ती रही। इसी तरीके से एक सफल संचालन और इस वर्ष पहली पंचवर्षीय योजना का भी प्रारंभ किया गया। प्रत्येक तहसील में एक प्रधान मनोनीत किया गया और उन्नीस सौ बावन तिरपन में जमींदारी विनाश के पश्चात गाँव समाज की स्थापना हेतु गाँव सभाओं के अधिकार बढ़ाए गए। तो ये इतिहास है। जब तक आप इतिहास को नहीं समझ पाएँगे तो पहला चरण आपने देख लिया बावन तिरपन तक था। अब तिरपन चौवन का जो है से लेके जो है उनसठ साठ तक जो दूसरा चरण रहा, उसमें क्या-क्या परिवर्तन हुए ग्राम पंचायतों में। तो जब तक आप इन सभी चीज़ों को नहीं समझेंगे तब तक क्लियर कट चीज़ों को नहीं आप समझ पाएँगे कि बुनियाद ही तो आपको समझनी होगी। अब देखिए तिरपन चौवन में पंचायतों की सक्रियता चीज बढ़ाई गई और चीज़ों में अलग-अलग आम चुनाव की व्यवस्थाएँ की गईं। आप समझिए यहाँ पर आम चुनाव की व्यवस्थाएँ की गईं और 1955 में पंचायतों का दूसरा जो है यहाँ पर पंचायतों का यहाँ पर दूसरा आम चुनाव संपन्न हुआ। 55 में दूसरा आम चुनाव होता है और उसके बाद गाँव सभा गाँव समाज के क्षेत्राधिकार को एक कर दिया गया और 250 या इससे अधिक जनसंख्या वाले हर गाँव में गाँव सभा गठित संगठित की जाने लगी। तो अब समझिए 250 या इससे अधिक जनसंख्या वाले, आज तो ढाई हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार वोटर हो रहे हैं एक ग्राम सभा में। तब देखिए ढाई सौ एक ग्राम सभा की बात यहाँ पर की जा रही है। दूसरे आम चुनाव में गाँव पंचायतों को संख्या बढ़ाकर जो है बहत्तर हजार चार सौ पच्चीस हो गई और उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में पंचायतों के क्षेत्रीय परिवर्तन के कारण उनकी संख्या जो है बहत्तर हजार चार सौ पच्चीस के स्थान पर हो गई आपकी बहत्तर हजार चार सौ नौ रह गई, जबकि न्याय पंचायतों की संख्या आठ हजार पाँच सौ पचासी, पचासी हजार आठ सौ इक्यावन थी। और यहाँ पर आपने देखा 1955 में चुनाव के बाद पंचायत अदालतों और बाकी चीज़ों में भी चीज़ें की गई। फिर वर्ष पंचायतों के खाद्यान्न की उपज बढ़ाने के लिए और बाकी चीज़ों के लिए भी यहाँ पर व्यवस्थाएँ की गई।
अगला यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 1960-61 से लेके इकहत्तर बहत्तर यानी 10 साल का जो यहाँ पर बना, तो उसमें भी परिवर्तन किए गए। बहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतीस तथा न्याय पंचायतों की संख्या कितनी रही, इसमें पूरा का पूरा विवरण 10 फरवरी 1961 में 7 फरवरी से उन्नीस सौ बासठ तक पंचायतों के तृतीय सामान्य निर्वाचन कराए गए। ये आप नोट कर सकते हैं इस वीडियो को रोक कर भी कि तृतीय पंचायत चुनाव निर्वाचन कब कराए गए, सामान्य निर्वाचन, तो यहाँ पर। और फिर इसी में आप देखिए जो ये महत्वपूर्ण चीज़ है, जो तीसरा चरण है, इसी में एक, एक आप पढ़ते हैं समिति के बारे में, लगातार आपको मिलती है श्री बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के आधार पर भारत सरकार ने निर्देशानुसार सत्ता विकेंद्रीकरण सिद्धांतों के अनुसार उत्तर प्रदेश में समिति एवं जिला परिषद अधिनियम 1961 का क्रियान्वयन किया गया। किसमें तीसरा चरण यह पंचायतों के विकास के लिए था, उसमें ये सारी चीज़ें की गई। पंचायत के तीसरे आम चुनाव के पश्चात जो है यहाँ पर गांव ग्राम गांव पंचायतों की संख्या बहत्तर हज़ार दो सौ तैंतीस हो गई। तो ये इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब यहाँ आप अगला पढ़ सकते हैं कि जो चौथा चरण आपका है, ये आप संख्या लगातार पीछे आप नोट कर सकते हैं, जिससे आपके सवाल जो हैं बहुत अच्छे बनते चले जाएंगे कि चौथा चरण कब से कब तक रहा, इसके बारे में आप समझ पाएंगे। और ये अभी हम थ्योरी पढ़ रहे हैं, फिर प्रश्नोत्तरी करेंगे, चीज़ों को एक एक करके करेंगे जिससे आपको कहीं समस्या ना होने पाए। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं चीज़ों को कि चौहत्तर हज़ार साठ हो गई यहाँ पर, और बाकी चीज़ें डिटेल में हैं। और यहाँ पर देखिए इसी जो चौथा चरण ही है, इसी से एक क्वेश्चन और आपका बनेगा। यहाँ 21 वर्ष से घटाकर जो आपकी जो मतदाता की मतदाताओं की थी वो 18 वर्ष कर दी गई। यहीं 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष लागू की गई बहत्तर तिहत्तर से लेकर इक्यासी बयासी के बीच में जब ये आम चुनाव कराए गए। तो ये चीज़ें तरीके से थी। यहाँ पर चौथा चरण था, आप यहाँ पर पूरी चीज़ों को यहाँ पर देख लिया, पढ़ लिया। सब पांचवा जो है सामान्य निर्वाचन बहत्तर तिहत्तर में कराया गया और ये उन्नीस सौ बयासी से जुलाई उन्नीस सौ बयासी के मध्य समाप्त हुआ। तो ये करीब 10 साल का टर्नओवर पूरा देख आप पाए हैं यहाँ पर। अगला आप देख सकते हैं, इसी को हम आगे बढ़ाते हैं। देखिए यहाँ पर हम जब से आगे बढ़ेंगे तो डिटेल्स में और यहाँ पर हमको मिलेंगी चीज़ें। अब यहाँ पर आप देखिए तिरासी से चौरासी से लेकर बानबे, दस साल का टर्नओवर आपका यहाँ पर रहा। तो यहाँ पर आप देखिए ये छठा था आपका, ये छठा सामान्य निर्वाचन रहा, चरण आपका पांचवा रहा। और फिर उसके बाद यहाँ भी परिवर्तित होने लगी और इसमें मुख्य जो है जिसमें महिलाएं और प्रधान की बात करनी की जाने लगी यहाँ पर, और अनुसूचित जाति और जनजातियों के बारे में भी यहाँ पर क्रियान्वयन सुना हो गया। तो यानी छठे में क्या बदलाव हुए, अब महिला प्रधानों की संख्या 930 हो गई, महिला सदस्यों की संख्या हो गई, महिला और पुरुष की लाभकारी योजनाओं का सृजन करने के उद्देश्य बनाए जाने लगे। फिर छठा चरण में आप देखिए जो तिरानबे चौरानबे में था, ये एक अहम छठा चरण था आपके लिए इस पूरी योजना में। तो छठा चरण में आप देखेंगे कि चौरानवे गांव पंचायतों को संवैधानिक इकाई मानते हुए स्वशासी दिया गया। तो आप देखिए अनुच्छेद 40 में आधारभूत चीजें थी, उसके बाद इसी चरण में तिहत्तरवां संशोधन किया गया उन्नीस सौ बानवे में। किस साल में किया गया? उन्नीस सौ बानवे में। 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में संपूर्ण देश में लागू कर दिया गया और उत्तर प्रदेश पंचायती विधि संशोधन के तहत 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को जो है ये लागू कर दिया गया। तो ये चीज़ें आपने देखा। और यहाँ पर जो है त्रिस्तरीय, आप देख लीजिए, वही त्रिस्तरीय ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत में ये व्यवस्थाएं सुनिश्चित कर दी गई। तो ये बहत्तरवां संशोधन लोकसभा में प्रस्तुत किया गया और बाद में इसे तिहत्तरवां संविधान संशोधन करके चीज़ों को संवैधानिक दर्जा इसे दे दिया गया। इसमें क्या पाएंगे, लाते हुए निम्नलिखित व्यवस्थाएं सुनिश्चित की गई। पंचायतों, ग्राम पंचायतों का, पंचायतों का संगठन जो है करना, संरचना करना, अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़े वर्ग महिलाओं का आरक्षण, पंचायतों के निश्चित कार्यकाल, पंचायतों में कृत्य शक्तियां उत्तरदायित्व। आप अभी देख रहे थे कि 10 साल का चल रहा था, लगभग सभी में सामान्य निर्वाचन 10 साल का चल रहा था। अब यहाँ से पाबंदियां लगा दी गई, कहा गया 1000 की आबादी पर एक ग्राम पंचायत का गठन किया जाएगा और पिछड़ा सत्ताईस प्रतिशत का अनाधिकृत किया गया, पाँच वर्ष का इसका यहाँ से कार्यकाल होगा। यानी जब ये अधिनियम लागू हुआ तभी से पाँच पाँच साल का कार्यकाल शुरू हुआ जो आज के समय में चल रहा है। और यही तिहत्तरवां संशोधन, संविधान संशोधन जो है चीज़ों को करता हुआ चला गया। तो आप एक विकास चरण देख रहे हैं। तो इस प्रकार ये पूरा का पूरा विकास चरण हुआ, चीज़ें की गई, चीज़ें आप क्लियर हुई आपको। तो ये एक विकास का चरण था। जिस तरीके से आप इस पाँच पाँच वर्ष जो आज के समय में देख रहे हैं वो पैटर्न आने तक क्या-क्या चरण आए उन पर हमने यहाँ पर डिस्कशन किया। तो उम्मीद है आप चीज़ों को समझ गए होंगे। अब आगे की वीडियो में हम बाकी चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, जैसा आपको लगा वैसा आप यहाँ पर लिख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।